जय श्री कृष्णा दोस्तों, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं नवीन सिंह एक और कुंडली लेकर हाजिर हुआ हूँ आपके सामने। इनका नाम है Kaushal Joshi, date of birth चौदह नौ उन्नीस सौ नब्बे, स्थान रैनी राजगढ़ अलवर, और इनका जन्म समय है बारह बीस पी एम। इन्होंने पूछा है नौकरी, पैसा, अपनी और अपनी पत्नी की सेहत के बारे में। आइए दोस्तों, इनका कुंडली विश्लेषण शुरू करते हैं। इनका जो जन्म लगन है वो वृश्चिक है। शनि शनि जो है वो इनके द्वितीय भाव में है और राहु इनके तीसरे भाव में है और सातवें भाव में मंगल, आठवें भाव में मिथुन राशि में चंद्रमा, चौथे भाव में गुरु केतु कर्क राशि में, नवे भाव में भाग्य भाव में स्थित है जहाँ गुरु उच्च के हैं। पांचवें भाव में सूर्य बुध और शुक्र हैं जो कर्म भाव में है। तीन ग्रह या दो ग्रह दसवें भाव में या कर्म भाव में बैठ जाते हैं तो राजयोग का निर्माण करते हैं। और जहाँ गुरु अपने ही घर में है तो ये बहुत बड़ा योग कारक हो गया, बहुत बड़ा राजयोग हो गया। तो ये इनका लग्न चक्र है, जन्मांक चक्र है। तो अब आगे इनका विश्लेषण शुरू करते हैं। लगन वृश्चिक है, राशि स्वामी लगन के मंगल। लगन इनका है सत्रह डिग्री उनतालीस कला का ज्येष्ठा नक्षत्र में, अर्थात इनका जो लगन है वो युवा है, युवा लगन का जो काफ़ी अच्छा है। सूर्य सिंह राशि में है, चंद्रमा मिथुन राशि में, मंगल वृष राशि में, बुध वक्री और अस्त है सिंह राशि में, गुरु कर्क राशि में उच्च के हैं। युवा अवस्था में जो ग्रह हैं वो हैं शुक्र और मृत अवस्था में शनि वक्री होकर धनु राशि में विराजमान है। तो दोस्तों इनकी जो राशि हुई मिथुन, नक्षत्र इनका पुनर्वसु तीसरा चरण, तो इनका जो जन्म अक्षर है, नाम अक्षर है वो है, है कर्क राशि है इनकी। एकादशी तिथि को पक्ष इनका कृष्ण पक्ष था, शुक्रवार के दिन ये पैदा हुए। शूद्रवर्ण गण देवता है।
सूर्य चंद्रमा अति मित्र हैं, सूर्य मंगल अति मित्र हैं, सूर्य बुध, जैसे ही सूर्य महादशा आएगी और उसमें बुध का अंतर आएगा तो उसमें वो शत्रुता रखेंगे। सूर्य शुक्र अति शत्रु होंगे, अर्थात कहने का मतलब यह है कि सूर्य में जब शुक्र की अंतर्दशा आएगी तो अति शत्रुता होगी, क्योंकि सूर्य हमारे सम्मान के कारक हैं, सरकारी नौकरी के कारक हैं, गवर्नमेंट जॉब के और हड्डियों के कारक हैं। उसी में शुक्र यानी कि हमारे लग्जरी लाइफ के, सुख सौंदर्य के कारक हैं, तो शुक्र वहाँ पे उल्टा प्रभाव आपको देंगे। सूर्य शनि अति शत्रु हैं, तो इस प्रकार से हमको ये सम, पता चल जाता है कि कुंडली से कौन मित्र है, कौन अति मित्र है, कौन शत्रु है और कौन अति शत्रु है। तो दोस्तों हम इनकी बात करते हैं तीसरे स्थान में, तीसरे भाव में राहु। तीसरे भाव में राहु बहुत शुभ होता है कुंडली में, समस्त सुख दे देता है। पॉलिटिक्स में, राजनीति में, तर्क में आपको बहुत आगे लेके जाएगा राहु। और सूर्य, बुध और शुक्र दसवें भाव में होने से आपको गवर्नमेंट जॉब, सूर्य का बलि है दसवें भाव में अपने घर में बैठे हैं तो गवर्नमेंट जॉब आपकी निश्चित पक्की है। और बुध और शुक्र ये पत्नी भाव के कारक हैं, व्यापार भाव के कारक हैं और कर्म स्थान में सूर्य के साथ बैठ गए तो आपको पत्नी से भी धन लाभ होगा। और बुध और शुक्र और सूर्य से संबंधित आप व्यापार कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब भी आप आराम से लग जाएगी, शत प्रतिशत सम्मान पाएँगे गवर्नमेंट से। ये तो हुई आपके ग्रहों की बात। अब जो महादशा और उसमें अंतर्दशा चली हुई है, महादशा है बुध की, जिसमें दशा चली हुई है शुक्र की। बुध आपके वक्री और अस्त हैं, लेकिन फिर भी कहते हैं कि बुध सूर्य के साथ अगर होता है तो उसको अस्त होने का दोष नहीं लगता, बल्कि प्रखरता आ जाती है। राहु तीसरे में बुध सूर्य के साथ होने से, कर्म भाव में होने से आपकी तर्क बुद्धि विलक्षण होगी, अद्भुत होगी, व्यवसाय में आपको काफ़ी आगे लेके जाएगी। शनि आपके द्वितीय भाव में है, जो कि आपके शनि द्वितीय भाव में सही नहीं रहते, परिवार काफ़ी बड़ा दे देते हैं, परिवार से जब शनि की साढ़े साती आती है तो ये परिवार से दूर भी कर देते हैं। तो ये आपको शनिदेव का उपाय करना होगा। अभी आपका वृश्चिक लगन है, युवा लगन है, वृश्चिक लगन के हिसाब से अभी आपकी पीड़ित दशा चल रही होगी, क्योंकि जिनका लग्न प्रभावी होता है उनके ऊपर भी शनिदेव का असर होता है। तो आपको आपकी कुंडली में जो दृष्टि संबंध है मैं वो आपको बता देता हूँ। राहु और मंगल का दृष्टि संबंध है, जो कि आपकी जब इनकी दशा आएगी तो क्रोध की अधिकता, खाज खुजली की समस्या, बीमारी, भाइयों से विवाद। जब मंगल या राहु में मंगल या मंगल में राहु की दशा आएगी तो आपको ये चीज़ हो सकती है। ज्योतिष विज्ञान संभावनाओं का गणित है। राहु और गुरु का दृष्टि संबंध है। ज्ञान विवेक को दूषित कर देंगे। राहु की दृष्टि गुरु पर पड़ी हुई है तो राहु नीचता दिखाएँगे, आपके अंदर जो ज्ञान है, विवेक है, उसमें नीचता भर देंगे। धर्म कर्म में रुचि नहीं रहेगी, बड़ों के सम्मान में कमी आ जाएगी, संतान से सुख में थोड़ी कमी कर देंगे। शनि और चंद्रमा का दृष्टि संबंध, शनि और चंद्रमा का दृष्टि संबंध है, अर्थात जब इनकी दशा आएगी या महादशा आएगी शनि या चंद्रमा की, चंद्रमा शनि की, तो ये आपकी माता को तकलीफ देंगे, आपको मानसिक पीड़ा दे के रखेंगे। माता को तकलीफ ये हो सकती है कि माता की जो गुप्तांग है, गुप्तांग का मतलब पेट के अंदर जो भी अंग है वो उनको भी हम देख नहीं सकते, वो भी गुप्तांग हो गए। उनसे जैसे लीवर संबंधित आपको परेशानी, आपकी माता को परेशानी दे सकते हैं। शनिदेव लंबी बीमारी के कारण कारक ग्रह हैं। तो चंद्रमा जो है क्षीण चंद्रमा होके आठवें भाव में बैठा है और आठवें भाव यानी पत्नी से सुख के भाव में बैठा है, जहाँ पर शनि की सातवीं दृष्टि पड़ी हुई है, वो आपसे पत्नी से सुख में कमी करेगी और पत्नी को कोई ना कोई समस्या अवश्य देगी। पत्नी की जो तबीयत रहेगी वो खराब करके रखेंगे शनिदेव। <clears throat> सातवां भाव जिसमें मंगल विराजमान है, लग्नेश होकर मंगल सातवें भाव में, यानी कि लगन जो आपका व्यक्तित्व है, आप हैं, वो आपके व्यापार भाव में बैठ गए जाके, तो आपका जो व्यक्तित्व है, जो आपकी सोच है, वो एक व्यापारी की तरह होगी। व्यापार के लिए आप कुछ भी करेंगे, मेहनत करेंगे आगे बढ़ने के लिए। तो सातवां मंगल, वहाँ मंगल बैठा है जहाँ पर, वहाँ शनिदेव सातवें भाव में बली होकर बैठ जाते हैं। दिग्बल वहाँ उन शनिदेव को प्राप्त होता है जो कि मंगल के दुश्मन है, लेकिन वहाँ बैठ गए मंगल जाकर। मंगल वहाँ पे पति पत्नी में विच्छेद उत्पन्न करेंगे, मतभेद उत्पन्न करेंगे, भ्रम उत्पन्न करेंगे। तो इस चीज़ से आपको सावधान रहना है।
शक कोई पैदा हो उससे पहले उसको सुलझा लेना है ताकि रिश्ते बने रहें। मंगल और शुक्र का दृष्टि संबंध थोड़ा सा चरित्रहीन करता है, तो इस बात का भी ध्यान रखें, चरित्र को बरकरार रखें। मंगल और शनि का दृष्टि संबंध शारीरिक पीड़ा, चोट चपेट की संभावना, ऑपरेशन आदि की स्थिति पैदा कर सकता है। तो ये आपका दृष्टि संबंध हुआ। यानी दृष्टि संबंध का मतलब ये है कि जब जब इनकी महादशा आएगी तो ये दृष्टि संबंध अपना असर दिखाएंगे। अभी आपको आने वाले एक दो साल में काफ़ी तरक्की मिलेगी। उसके लिए मैं आपको उपाय बताता हूँ। गुरु आपके उच्च के बैठे हैं भाग्य भाव में, उससे पिता का भी देखा जाता है, तो किस्मत आपकी अच्छी रहेगी। राहु तीसरे भाव में बहुत अच्छे बैठते हैं, बहुत अच्छा फल देते हैं, राजनीति में टॉप में लेके जाएंगे आपको। और गुरु की जो नवी दृष्टि है वो अपने ही घर पर पंचम भाव पे है, तो शिक्षा से आपको लाभ होगा, संतान से भी सुख आपको प्राप्त होगा, प्रेम भाव में भी आपकी रुचि रहेगी, बढ़ता रहेगा। और अगर आप सरकारी नौकरी के अलावा भी कुछ करना चाहते हैं तो आप हरी चीज़ें जो भी हैं, हरी सब्जी साग पदार्थ जो हैं, खाद खाद्यान्न जो हैं, या मंगल औजार, अस्त्र शस्त्र, ज़मीन जायदाद, इनसे इनका कभी आप कारोबार कर सकते हैं। और इन सब आपका जो अक्षर है, आपकी जो राशि मैंने बताई मिथुन है, उसमें मैं आपको पहले से ही सावधान कर देता हूँ। मिथुन राशि में अभी राहु का गोचर हुआ है, मैंने वीडियो डाला है, और अगले साल शनि की ढैया भी शुरू होने वाली है, तो पहले से ही आपको मैं कह रहा हूँ सावधान रहिए। अब मैं आपको इनके उपाय बता देता हूँ। अगर बुध आपके अस्त हैं और बुध की ही महादशा चली हुई है और उनमें शुक्र के अंदर दशा, बुध जो है वो नपुंसक ग्रह हैं, अर्थात बच्चे स्वरूप में है, तो जिस ग्रह के साथ वो रहते हैं उसका स्वरूप वो धारण कर लेते हैं। तो शुक्र के अंदर दशा है, मतलब शुक्र का उन्होंने रूप धारण कर रखा है, तो शुक्र की जैसी बुद्धि आपको हो जाएगी। तो इसमें आपको क्या करना है, लाइट कलर जो होते हैं उनका उपयोग ज़्यादा करना है। लाइट कलर की ड्रेस आपको पहननी है, जैसे light green, light blue, dark colour आपको नहीं पहनने। और उपाय के तौर पर बुध से संबंधित उपाय मैं आपको बताता हूँ। एक तो किन्नर मिल जाए तो किन्नरों को हरी सब्जी, हरे फल, हरी साड़ी, कांच की चूड़ियाँ, श्रृंगार सामग्री आदि उनको दान करें। बुध बहुत अच्छा फल देगा। आपको पॉलिटिक्स में अगर आगे जाना हो, व्यापार में वृद्धि करनी हो तो ये आपको तरक्की देंगे। बुधवार के 21 व्रत कीजिए। किसी ब्राह्मण के पास जाइए मंदिर में, उनसे संकल्प लीजिए जल हाथ में लेकर 21 व्रत का। और बुधवार वाले दिन गणेश जी को दो मोतीचूर या किसी भी लड्डू का आप भोग लगाइए। ग्यारह, इक्कीस और इक्यावन दुर्वा चढ़ाइए और उनके सामने बैठकर संकटनाशक गणेश स्तोत्रम का पाठ कीजिए सुबह, दोपहर, शाम। और सुबह उठते के साथ ही अगर समय मिले तो ओम गंग गणपते नमः मंत्र का जाप कीजिए 108 बार। अद्भुत लाभ होगा, बुद्धि का जो विकास होगा वो विलक्षण होगा, व्यापार में आपको बहुत तरक्की मिलेगी। तो कुल मिलाकर जो आपकी कुंडली है वो बहुत अच्छी है। हाँ, थोड़ा सा दृष्टि संबंध जो है, जब इनकी दशा और महादशा आएगी वहाँ आपको थोड़ी पीड़ा होगी, तो उस चीज़ों से सावधान रहिए। आपका, आपको गवर्नमेंट की तरफ से पदक जो है, सम्मान जो है वो अवश्य मिलेगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। और बुद्धि जो है वो एक तरफ एक टारगेट पे लगाइए। वैसे तो आप तीसरे में राहु होने से किसी के बहकावे में नहीं आ सकते, लोग आपको ऐसे ही पागल नहीं बना सकते। आप हर चीज़ में जब किसी से बात करते हैं तो उसमें तर्क लाते हैं पहले, जिससे आपको सफलता मिल जाती है। राजनीति में और व्यापारी, व्यापार में यही चीज़ मेन देखी जाती है। तो आप ये उपाय कीजिए। बुधवार को जानवरों को हरा दाना या सात प्रकार के जो अनाज आते हैं वो डाल सकते हैं, व्यापार में तरक्की देगा। गाय को हरी घास, हरा चारा खिलाइए, बहुत ज़्यादा तरक्की देगा। और नौकरी लगने के बाद जो भी तनख्वाह आती है उसका दशांश यदि आप दान करते हैं तो ये बहुत लाभकारी होगा आपके परिवार के लिए और आपके लिए। ब्राह्मण से बुलाकर शनिदेव द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं, उसका इलाज करवाइए, जो आपके भाग्य में वृद्धि करेगा और आगे तक आपको लेके जाएगा।
तो आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ विदा लेता हूँ। जय श्री कृष्णा।